Hello and good morning all of you. How are you today? Fine. Okay, today we are going to learn subject Hindi class eight. Okay, chapter number है आपका 16। ओके, पार्ट 16, बरसात के पानी को, सॉरी, बरसात के पानी ले भूजल संग्रहण। ठीक है, लेखक मंडल ने लिखा है इसको, बरसात के पानी ले भूजल संग्रहण। बिना पानी कोनो परानी के काम नइ चलय, एकरे कारण कही जाथे, कहे जाथे जल हे त जीवन हे। पानी ह त ओतकेच के ओतके हे, फेर एकर बउरइया दिन के दिन बाढ़त जावत हे। पानी ह कमती परे ल धर लेहे हे। अब पानी के एक बूंद ल अकारथ गवाना जीव जंतु ल पीबत म पीबत म फंसाना आय। पानी के बूंद बूंद ल सकेल के रखना जरूरी हे। पानी के सकेलना ल जल संग्रहण कहे जाथे। जल संग्रहण बर कई ठन उदिम ये पाठ म बताए गे हे। धरती के भविष्य ह अब जल संग्रहण के उदिम म माढ़े हे। ठीक है, यहाँ पे जल संग्रहण के बारे में बताया गया है, भूजल संग्रहण के बारे में बताया गया है ना। जो है पानी के बिना कोई भी जीव जंतु, कोई भी प्राणी का काम नहीं चल सकता है, है ना। इसी के लिए बोला जाता है कि जल ही जीवन है। ठीक है, इस पाठ में ये बताया गया किस लिए कहा जाता है जल ही जीवन है। और पानी तो उतना ही का उतना है, लेकिन क्या है, जनसंख्या बढ़ रही है तो पानी का यूज़ करने वाले लोग जो है बढ़ रहे हैं, तो इसको क्या करना है, हमको संग्रहण करना है, पानी को व्यर्थ में नहीं बहाना है। ठीक है, तो जल संग्रहण कैसे करेंगे ये इस पाठ में बताया गया है। धरती के बनावट कुछ ऐसे है कि ओमा कई परत के चट्टान हवय। कुछ पानी सोखने वाला अउ भुरभुरी है और कुछ तो अतका ठोस है कि ओमा पानी पार नहीं जा सके। जब बरसात होथे तब बहुत अकन पानी ह बोहा के नदिया नरवा म चल देथे, फिर कुछ पानी धरती के भीतरी रिसथे घलो। ये ढंग ले रिसने वाला पानी ओ चट्टान म समा जाथे जेन ह पानी सोख लेथे अउ ओखर खाल्हे के ठोस चट्टान के पार नहीं जा सके। जमीन के खाल्हे ये ढंग ले जमा होने वाला पानी हे भूजल आय, जय जेला हम कुआं खोद के या नलकूप लगा के पाथन। ठीक है, यहाँ क्या है, धरती की बनावट कैसी है, धरती की बनावट ऐसी है कि उसमें कई सारे चट्टान है जिसमें या तो आ, बहुत सारी भुरभुरी ज़मीन है जिसमें आ, आसानी से पानी चले जाती है ना, और कई जो है इतनी ठोस है कि उसमें पानी जो है नहीं जा सकती है, है ना। तो जो पानी अंदर जाती है और जहाँ से वो नहीं जा पाती है, थोड़े स्तर तक जाती है, जैसे भुरभुरी ज़मीन से पानी चले जाती है, लेकिन एक स्तर के बाद जो है पानी नहीं जा सकती है, तो उसको हम क्या करते हैं, नलकूप या कुआं खोद कर उस पानी को हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, ये जो है भूमि के अंदर में वो जल जाता है, इसको भूजल बोलते हैं। ठीक है, पाछू कुछ साल म हमर शहर अउ गांव के आबादी बहुत बढ़ गे हवय। एकरे सेती पानी के मांग पूरा करे बर भूजल के उपयोग घलो बढ़ गे। बिजली मिले के कारण शहर अउ गांव म बहुत ज़्यादा नलकूप लगे हे, जेकर ले भूजल निकाल के घरू उपयोग के संगे संग खेती किसानी अउ कल कारखाना म घलो ओकर उपयोग करे जात हे। एकर नतीजा ये होइस हे कि बरसात के जतका पानी जमीन म रिसथे ओकर ले ज़्यादा पानी हम उपयोग करे बर बाहिर निकालत हन। ये कारण भूजल के भंडार सतह ह दिन ब दिन खाल्हे होवत जात हे। एकर सेती कुआं अउ नलकूप सुखावत हे, पानी ह खारा होवत हे अउ कई जगह हमर उपयोग के लायक नहीं रह गए है। ठीक है, क्या होता है, आ, पिछले कुछ साल में क्या हो गया है कि गांव में आबादी, गांव शहर सब में आबादी क्या है बढ़ने लगी, जनसंख्या बढ़ने लगी है ना। इसके लिए क्या हो रहा है, पानी की मांग पूरा नहीं हो पा रहा है और भूजल का उपयोग भी जो है बढ़ता जा रहा है ना। बिजली मिल रही है इसके नाम से गांव रहे शहर रहे सब जगह जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में नलकूप लगे हुए हैं ना, जिससे भूजल निकल कर क्या होता है घर के उपयोग में, साथ ही साथ खेती किसान वाले में भी और कारखाने में भी ये सब जल का उपयोग किया जा रहा है। इसका नतीजा क्या हो रहा है, बरसात में जितना पानी भू संग्रहण में जाता है, भूजल जाता है नीचे में, उससे कहीं ज़्यादा पानी क्या हो रहा है उपयोग के लिए बाहर निकल जा रहा है, है ना। तो इस कारण क्या है, उस सतह जो भूजल भंडार का सतह है वो दिन ब दिन नीचे होता जा रहा है। इससे क्या हो रहा है, कुआं और नलकूप जो है क्या हो रहे हैं, सूखते जा रहे हैं, पानी भी खारा हो रहा है जो, और कई जगह क्या है उपयोग के लायक ही पानी नहीं निकल पा रहा है। जंगल के भारी कटाव और गहन खेती के कारण बारहमासी नदियाँ नरवा कम होवत जाथे और बढ़त आबादी के कारण जगह जगह पानी के कमी देखे जा सकत हे। हम अपन शहर अउ बड़े गांव ला देखथन त हम पाबोन के उहाँ सरलग नवा नवा घर बनत जात हे, सड़क अउ नाली पक्का होवत जात हे। जंगल का क्या हो गया है, भारी कटाव हो रहा है, तो गहन खेती के कारण क्या है, बारह महीना माने कि है ना, बारह जो महीना होते हैं उसमें नदी और जो नहर है वो क्या होते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं ना। और बढ़ती रही आबादी, जैसे जनसंख्या बढ़ते जा रही तो क्या हो जा रहा है वो आ, हर जगह पानी की कमी देखी जा रही है ना। हम अपने शहर और गांव में भी देखते हैं तो वहाँ हमेशा देखते हैं नए नए घर बन रहे हैं, सड़क बन रहे हैं ना, और नाली पक्का बन रहे हैं। तरिया पटावत हे या सुखावत हे, मैदान सकलावत हे और पेड़ पौधा कम होवत जात हे। तालाब जो है क्या हो रहा है, पटा जा रहा है, माने कि तालाब को जो है बंद कर दिया जा रहा है ना ज़मीन, क्योंकि लोग की संख्या इतनी बढ़ गई है कि अब हर जगह ज़मीन भी कम होने जा रहा है। इससे क्या हो रहा है, तालाब को बंद कर दिया जा रहा है या सुखावत है, या तो फिर तालाब जो है क्या हो रहा है, सूख जा रहा है। मैदान जो है क्या हो रहे हैं, वो भी छोटे हो जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि सब जगह घर बन जा रहा है और पेड़ पौधा कम हो जाते हैं और मैदान कम हो रहे हैं, मीन्स जो है पेड़ पौधों को काट के वहाँ पे घर बनाया जा रहा है। ये सब के नतीजा ये है कि शहर और बड़े गांव में बरसने वाला पानी जमीन में कम रिसथे और जमीन के सतह ऊपर बह के कई तरह के अलहन लाथे। ये जो है क्या हो रहा है, पानी इससे नीचे नहीं पहुंच पा रहा है, भू संग्रहण नहीं हो पा रहा है ना, और ऊपर ही ऊपर भाग जा रहा है, जिससे बहुत सारा क्या बोलते हैं तकलीफ हो रहा है। खाल्हे डहर म बसे गरीब मन के बस्ती पानी म बुड़ जाथे, नाली मन टिप टिप ले भर के सड़क म बोहावन लगथे अउ पूरा शहर गंदगी ले भर जाथे। एक ढंग ले ये शहर ला मिलिया बरसात के पानी के बर्बादी तो आए। ये क्या हो रहा है, अंदर जा नहीं पा रहा है, भू संग्रहण नहीं कर पा रहा है ना, जमीन में नहीं हो पा रहा है, तो क्या हो रहा है उसमें ज़मीन में नहीं हो पा रहा है तो आ, पूरी पानी या तो देखो जो आ, हर बस्ती ऊपर नीचे होती है तो नीचे वाली बस्ती में क्या होता है, वो बरसात का पानी भर जाता है। आ, अगर उधर नीचे नहीं होता है तो नाली में बरसात का पानी पूरा लबालब भर जाता है, वो क्या हो जाता है, सड़कों में आ जाता है, है ना। और सड़कों में आता है तो क्या होता है, पूरी नाली की गंदगी भी जो है क्या है, सड़कों में आ जाती है। ठीक है, इस तरीके से क्या है, बरसात का पानी जो है क्या हो रहा है, बर्बाद हो रहा है। फोकट फोकट बहने वाला पानी ला कुछ सरल उपाय करके जमीन के भीतर पहुंचाया जा सकत है। ये ढंग ले सकलाए पानी ले भूजल के भंडार बढ़ाए, कुआं अउ नलकूप पानी म मन म पानी के आवक बढ़ जाथे। सूखा के दिन म ये पानी ह हमर काम आ सकथे। छत अउ छानी छप्पर म पड़ने वाला बरसात के पानी बोहा के अखारत चल देथे। ए पानी ला सोख्ता खड्डा बना के सहज रूप म जमीन के भीतर पहुंचाया जा सकत है। तो क्या होता है, ये जो पानी बर्बाद हो रहा है ना, माने फालतू में जो पानी बह रहे हैं उसको क्या है, ज़मीन के अंदर सरल तरीके से पहुंचाया जा सकता है। इससे क्या होगा, भूजल के भंडार बढ़ेंगे अंदर में, है ना, तो क्या होगा, कुआं और नलकूप में पानी जो है बढ़ते जाएगा और सूखे के दिन में जो है ये पानी जो है हमारे काम आएगा, है ना। छत और छप्पर में भी जो क्या होता है, पानी जो है व्यर्थ बह जाता है ना, बरसात का पानी अगर बेमतलब का इधर उधर बह जाता है, तो इस पानी को क्या करना चाहिए, सोख्ता गड्ढा बना के सहज रूप से ज़मीन के भीतर पहुंचाया जा सकता है। कहूँ तीर तकार म कुआं है त ये पानी ला कुआं म भरे जा सकत है। छोटे छत अउ छप्पर छानी के पानी ला नलकूप म डारे जा सकत है या फिर बनाए के सोख्ता गड्ढा म डार के ज़मीन के भीतर पहुंचाया जा सकत है। इसको देखो एक ही कई तरीका है जिसके जिससे भूजल के जल को जो है भू के अंदर ज़मीन के अंदर पहुंचाया जा सकता है। ठीक है, मकान के अंगना या तीर तकार के खुला जमीन ले बोहावत पानी ला घलो सोख्ता गड्ढा म डार के जमीन के भीतर पहुंचाया जा सकत है। ठीक है, मकान के अंगना या आंगन होता है ना, तो या उसके आसपास जो भी हमारे घर के आसपास पानी उसको भी हम गड्ढे में डाल के क्या कर सकते हैं, उसको भीतर पहुंचाया जा सकता है, अंदर डाला जा सकता है। अतका ध्यान रखे ला परही के चिखला मिले पानी ह सीधा जमीन के भीतर झन जाए, एला रोके खातिर, है ना। अब क्या है, सीधा पानी पानी जाना चाहिए, उसमें मिट्टी नहीं होना चाहिए, है ना, दलदल ये सब चीज़ नहीं जाना चाहिए। इसको रोकने के लिए क्या करना चाहिए, वो गड्ढा सोख्ता गड्ढा में छन्ना बनाए के उपाय करे बर पड़ही। एला चित्र क्रमांक तीन में दिखाए गए है। अब देखो यहाँ पे एक छन्नी टाइप का बनाया गया है, इसको इसमें दिखाया गया है चित्र क्रमांक तीन में। ठीक है, छन्ना के साथ सोख्ता गड्ढा बनाया गया। ये देखो छन्नी है, है ना, ये जो है मोटी रेत है, गीली मिट्टी है और ये जो है पानी है, ये काली मिट्टी या चिकनी मिट्टी है, है ना। तो इस तरीके से क्या है उसको अंदर डालना है। छोटे बस्ती में दो चार घर ला मिला के एक ठन सोख्ता गड्ढा बनाए जा सकत है। सोख्ता गड्ढा ये ढंग ले बनाए जाए कि बरसात के पानी छन के खाल्हे उतरे और जल सोखैया चट्टान के परत पर परत तक पहुंच जाए। ऊपर दे गए चित्र में दिखाए गए है कि बरसात के पानी ला कौन ढंग ले जमीन के भीतर उतारे जा सकते हैं। ठीक है, छोटे बस्ती में क्या किया जा सकता है, उसी प्रकार से सोख्ता बनाया जा सकता है, तीन चार घरों का एक सोख्ता और उसमें पानी को अंदर भेजा जा सकता है। शहर नगर में कुछ खाल्हे भाग अइसे होथे जिहाँ बरसात होइस के पानी भर जाथे। ये ढंग ले सकलाए पानी ल जमीन के भीतर कइसे उतारे जाए, एला घलो आगू चित्र म दिखाए गे हे। इही ढंग ले शहर अउ बड़े गांव म कई ठन सूखा अउ बेकार तरिया रहिथे, जेन मन बरसात ले भर जाथे। एकर पानी ल घलो उही ढंग से जमीन के भीतर पहुँचाए जा सकत हे। एकर छोड़ के ये छोड़ के ये ढंग ले पानी सकलाए ले कुआं म पानी के आवक बढ़ जाही अउ ओमा साल भर पानी भरे रही। कई ठन शहर गांव म अइसे छोटे नदिया नरवा हावय, जेमा सिरिफ बरसात के दिन म पानी बोहाथे। अइसे नदिया नरवा के पाट म जमीन के भीतर पानी रोकने वाला बांध बना के पानी ओकरे पाट भीतरी घलो रोके जा सकत हे। एकर ले कुआं नलकूप मन म पानी के आवक बढ़ जाही। सुक्खा दिन म अइसे नदिया नरवा म झिरिया खोद के घलो पानी ले जा सकत हे। एकर छोड़ छोटे छोटे बांध बना के घलो अइसे नदिया नरवा के पानी ल रोके जा सकत हे। ये ढंग ले कुछ महीना तक निस्तार बर पानी मिल सकही। एकर ले घलो पानी रिस के धरती के खाल्हे पहुँचही अउ कुआं नलकूप मन म पानी के आवक बढ़ही। बरसात के पानी ल जमीन के भीतरी डार के भूजल के भंडार बढ़ाए के ये कुछ उपाय हवय, जेला अपना के कम खर्चा म पानी के कमी ला दूर करे जा सकत हे। ठीक है, इस पूरे पाठ में आपको ये बताया गया है कि भूजल संग्रहण आप कैसे कर सकते हैं। बरसात के पानी को आपको वापस जो है क्या है नीचे भूमि तक पहुंचाना है, ताकि वहाँ पानी की पूर्ति होती रहे। वहाँ पानी की पूर्ति रहेगी तो लोगों को समस्याएं जो हैं कम होंगी, है ना। तो इसी का उपाय जो है करना है, सोख्ता बना के, है ना, गड्ढा बना के उसमें भूमि के अंदर जो है पानी को फिर से वापस संग्रहण करवाना है, ताकि नलकूपों में पानी की समस्या, कुओं में पानी भरे रहे, है ना। कभी भी हमको सूखे में भी इस तरीके से समस्याओं का, पानी की कमी का हमको समस्याओं का हल समस्याओं का सामना करना ना पड़े। ओके, आई होप आपको ये पार्ट समझ में आ गया होगा। अभी के लिए थैंक यू.